अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Shabnoor Ali, welcome to my channel. अगर आपके यहाँ कंस्ट्रक्शन तो होता ही है तो ये PVC pipe के टुकड़े अक्सर एक्स्ट्रा बच जाते हैं, जिसे मैंने बनाया है खूबसूरत सा प्लांटर। और ये इतना लाइट वेट होता है कि कहीं पर भी इसको हैंग करके रख सकते हैं। PVC pipe के टुकड़े को आपको इस तरह से एक एक इंच पर निशान लगा लेना है और अब इसको किसी नाइफ़ की मदद से गैस पर गरम कर लीजिए। गरम करने के बाद आपको उसे कट करना है। कट करके इस तरह से फोल्ड कर देना है नीचे की तरफ, ड्रेनेज होल तो तैयार हो जाएगा। सॉइल भी आपको वेल ड्रेन रखनी है, यानी कि सैंड ज़रूर मिलानी है। सिक्सटी परसेंट सॉइल में फोर्टी परसेंट सैंड और कंपोस्ट। इस तरह से आपको तैयार करना है। ये देखिए, पेंट लगा लीजिए अपना खूबसूरत सा। और ये रहा बॉटल से बना हुआ प्लांटर जिसमें लगाया है मैंने रियो प्लांट। ये एक और बॉटल का टुकड़ा और ये रहा ओल्ड क्लोथ से बना हुआ प्लांटर। तो इस तरह के जो प्लांटर होते हैं ये बहुत लाइट वेट होते हैं, इजीली आप इसको होल्ड कर सकते हैं, गिरते भी नहीं हैं जल्दी। और इसको आप होल बनाकर दोनों तरफ से हैंग कर सकते हैं या फिर रख भी सकते हैं कहीं पर भी छोटी रैक पर, क्योंकि यहाँ सुबह की धूप आ जाती है, इसी तरफ से सनराइज़ होता है तो तीन चार घंटे आराम से धूप मिल जाती है। पानी भी आता है बारिश का, लेकिन वेल ड्रेन मिट्टी होने की वजह से निकल जाता है। तो वेस्ट प्लास्टिक बॉटल फेंकने से अच्छा है कि आप छोटे से प्लांटर बनाइए, खूबसूरत से इस टाइप के पौधे लगाइए और बालकनी को सजाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share and comment, subscribe my channel Shabnoor Ali.